Hello friends, welcome back to my YouTube channel ASE English Academy. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इंग्लिश के 10 ऐसे सेंटेंसेस के बारे में जानेंगे जिसे आप अपने रोज़मर्रा के लाइफ में बड़े आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं और अपना इंग्लिश बहुत ही मजबूत कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो बिना स्किप करे पूरा पूरा देखें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को भी दबा दें ताकि इस चैनल की हर वीडियो आपको टाइम पर मिलती रहे। वीडियो अच्छी लगने पर इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, आज का पहला सेंटेंस है देर मत होना, डोंट बी लेट। अगर आपको कहना हो कि मुद्दे पर आओ या असली बात पर आओ या फिर इधर उधर की बातें छोड़ो, तो आप इसे इंग्लिश में कह सकते हैं कम टू द पॉइंट या फिर don't beat about the bush या फिर stop rambling and come to the point. Next sentence है अपना घर साफ रखो, कीप योर हाउस क्लीन। अगर आपके यहाँ कोई मेहमान आए हों और वो जा रहे हों और आपको कहना हो कि फिर अवश्य आइएगा, तो आप इसे इंग्लिश में कह सकते हैं डू कम अगेन। अगर आपको कहना हो कि जैसी आपकी मर्जी, तो इसे आप इंग्लिश में कह सकते हैं एज यू विश या फिर एज यू लाइक। और अगर आपको कहना हो कि जल्दी आना, तो आप इसे कह सकते हैं कम सून। अगर आपको कहना हो कि मौन रहिए या शांत रहिए या फिर हल्ला मत करिए, तो इसे आप इंग्लिश में कह सकते हैं प्लीज़ कीप क्वाइट। और अगर आपको कहना हो सुनिए तो, तो आप इसे कह सकते हैं जस्ट लिसन। अगर आपको कहना हो कि ज़रा और ठहरिए, तो इसे आप इंग्लिश में कह सकते हैं please stay a little longer. अगर आपको कहना हो कि वापस आओ, तो इसे आप कह सकते हैं कम बैक या फिर गेट बैक। तो गाइस, आज के इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर वीडियो आपको टाइम पर मिल सके। आपको इंग्लिश से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगा उसका रिप्लाई देने का। Okay guys, thank you very much for watching this video. Keep practicing and keep learning.